हलो फ्रेंद्स वेलकम बैक टू माई चानल आज हम बनाने जा रहे हैं एक पाइनेपल केक इसमें मैंने विप्ट क्रिम पहले रेडी कर लिया है और इसमें दो डौप पाइनेपल एसेंस के डाल दिये हैं अब हम इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद साइड में रख देंगे और फिर हम अपनी केक स्पॉंज पर ध्यान देंगे अब टेक स्पॉंज लेंगे रम इसकी एकवल लेयरिंग करेंगे यह कितना सॉफ्ट है है हैंना है कि अब हम इसको इकवल तीन लयर में कट कर लेंगे कि इसकी जाली देखे फ्रेंद्स कितनी अच्छी बन continents है अ यह पता है खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है मैं इसकी रेशिपी जल्दी शेयर करूंगे आपके साथ अब हमने मिडल वाले लेयर को नीचे केक बेस के साथ विप्ट क्रीम की हल्प से स्टिक कर दिया है उसको उसको अच्छे से सोक किया फिर हम नो उस पर विप्ट क्र प्रاش और उसको अच्छे से फ्ला लिए तोड़ा दो भी वाल है यह फिर फिर ऊच्छे से फ्ला लिए और फिर असमें यूब डाले शेंपने फोर दौले डाले JOHNS मै घर पे रेटी किया है सुगर सीरफ में हमने पानीपल को बॉइंपन कर लिया है निचे के इसको नीचे की तरफ करके रवीन साइचाप कर लिया अधर मैं न के उपना तरफ नॉकिन के यो यए दे बना थे और अदर फोड़ासा रेगुरर वाटर उसको मिक्स करके मैंने उसी पानी के सोकिंग करी है तहकि पैनेपल केक करें टेस्ट और व्ही जादा इन्हांस हो जाए अब मैंने वापस से अपनी विप्ट क्रीम फैलाई अपने लेयर पे और फैर मैंने डाला अपना क्रश मैं क्रश यूज करती हूँ फ्रेंट्स माला का मैं दिखाती हूँ आपको ये देखिए ये वाला ये बहुत ही टेस्टी होता है अब ट्राई जरूप कीजिएगा उसके बा के बाद मैंने डाला अपने चंक्स और फिर इसको अच्छे से कृम कोट करें और फैंल लेयर फैंल निट्श करने के बाद को दस मिन्ट फ्रेज में रख दीजेगा फिर पर ने नूट्रल जियर टाले बढले के टाले द कुछ है और उसको अठीज और को मश्राद का जिए तिक उपर मैं डाला one tablespoon regular water दाकि ए्धकमी बार में यह सब्धकर दाल है यह कोई कस्टमाइज के कॉडर था नहीं तो मैंने फिर इसको बेकरी स्टाइल बनाने का ही सोचा इसको मैंने अच्छे से कवर कर लिया है अब देखिए इसे किती अच्छी शाइन आ रही है इसको पर मैंने चॉकलेट ग्लेज से लाइनिंग से बना ली जैसा कि बेकरी में र आप ने मैंको तूथपिक के हल्प से मैंने इसको इसमें डिजाइन बंडा लिये हैं टॉर पीजिश के आप देख सकती हैं बिल्कुल एजि ए और आप कोई भी पी इसको घर में आराम से बना सकता आप बोडों त्रॉप जिआए इसको डिली कर सकते हैं हैं तो यह सब अग फ्लावर्स यह देखिए किती इजीली फ्लावर्स बन गए अगर आपका विप क्रीम पर्फेक्ट होगा ना फ्रेंट्स तो यह फ्लावर बनाने में आपको ज़रा भी दिक्कत नहीं आएगी और इसके एज़स बहुत स्मूथ बनेंगे यह बर्दे केक है एक लड़की के लिए बट ऐसा कुछ कस्ट्रमाइज डॉर्डर नहीं था और उसके ममी ने कहा आपको जैसा पसंद है वैसा बना दीजे तो मैंने फिर अपनी अपना ही दिमाग लगाया कि वेक्री स्टाइल केक तो हर किसी को पसंद आता है तो मैं बना दे कुछ गार्णिश जो मेरे पास पहले से पढ़े होते और मैं इसको डालूं कुछ चॉकलेट वेफर रोल्स कुछ चॉकलेट बॉल्स और आप बताये इस फाइनल मेरे केक का लुक कैसा लगा आपको अगर पसंद आया हो तो प्लीज प्लीज लाइक शेर और कमेंट जरूर क किजेगा आप प्लीज फोटो मेरे साथ शेर कीजिएगा थाइंक यू सो मच